हलो फ्रेंज वेलकम टू आरोग्या मंत्रा आफ्टर दे ब्रेक आज हम बात कर रहे हैं डॉक्टर प्रताप चौहान से साइनसाइटिस के बारे में क्या है उसके कॉजिस क्या है उसके लक्षन और क्या है उसका निवारन चीह रॉक्टर साब तो हम आप से अब जानेंगे हमारे अगले कॉलर से नमस्कार जी नमस्की मादम आपका बहुत-बहुत स्वागत है वेलकम टु दिशो आप प्लीज अपना नाम बताईए पुष्पा जी कहां से बोल रहे हैं जबलपल अच्छा ठीक है आपना क्वेश्चन पूच्छ सकते हैं रॉक्टर चौहान से हैं तो आम बनता है म्यूकस बनता है और ज्यादा म्यूकस बनेगा तो उससे नौसी आपको हो सकता है आपको मूँ में पानी ज्यादा आना जाया कभी कवेश्चहो नाक में गले में खराश होना इस तरह कि अलंगर से और अगर कितने दिन होगे लुग होगे है में को दो साल होगे दो-टेन साल से तो सबसे पहले अपने खुद CCP बोला के अपचन सा आपको लगता है जानी या दूद्ध से बनी चीजें पनीर है दही है बहुत जादा मक्षन मलाई घी या नॉनवेज वगरक अगर सेवन करते हैं तो इनका सेवन मत करें दूसरी चीज आप पाचल को कैसे हमें इंप्रूब करना है पाचल को इंप्रूब करने के दो तरीके हैं एक तो आप जो अपन रेगुलर एक्सरसाइज करने चाहिए आदा पोना घंटा थोड़ा सा सेर करिए ब्रिस्क वाकिंग तेज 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 चलना थोड़ा बॉड़ी को हिलाना उससे भी बहुत फरक पड़ जाएगा लेकिन फिर भी दो-तिन साल पुराना रोग आपका हो गया है तो कुछ आयर हम देते हैं फिर हम जो है रूट कॉज को पकड़ते हैं ठीक है जैसा कि डॉक्टर साब कहते हैं कि पेट क्या साफ होना बहुत ही जरूरी है उसी से ही अनिक प्रकार की बिमारिया हो सकती है तो आप इसका निमारन जरूर कीजिए और जल्द से जल्द कीजिए और अगर मैंने कहा कि साइनेसिज वात, पित, कफ तीनों ही से हो सकता है, ऐर्वेद की दिरस्टी से, आप अगर थोड़ा से आज की भाशा में कहें, तो डॉक्टर लोग कहेंगे कि इन्फेक्शन हो गया है, लेकिन हम ऐसा मानते हैं, कि जब वहां पर विकृत कफ कहिए उसको, यह हम वह जब वहां जमा होती है, तो वहीं पर वायरस बैक्टिरिया या जो भी इन्फेक्टेंट होंगे, वह वहां जा करके ग्रो होंगे, कभी कबर ऐसा भी देखा है, जो लोग बहुत स्विमिंग करते हैं, या बहुत थंडी जगे पर रहते हैं, जहां बहुत ज़्यादा ब देखा हैं, जिन लोगों को जैसे अभी पिछले दर्शक ने परशन किया, जिन लोगों को अपच होता है, खाना ठीक से नहीं पचता है, उन लोगों को कई बार एक रूट बन जाता है, जैसी खाना नहीं पचा और बलगम बनी, या तो गले में आएगा वो, गले में ऐसे खराश करते हैं लोग या नाक में जाएं तो आपको मैं अभी इसी माध्यम से इसी शो के माध्यम से बता रहा हूँ जिन लोगों का नाक में बलगम है गले में खराश है तोड़ा खाने पीने पर भी आप जरूर धियांग रखेंगें जी जी डॉक्टर साब तो आपने कितनी सरलता से हमें बताया और कितनी इंट्रस्टिंग चीज है कि आयरवेद में बार-बार सब चीजे घूम फिर के पेट पर ही आती हैं बिल्कुल क्योंकि अगर पेट ठीक नहीं है तो आम बनेगा और जहां पहुंच गया आम वहां हो गया काम तबाव देखिए डॉक्टर साब आधा आयरवेद तो मुझे भी आ गया है आपके साथ रहके तो अभी हम बात करेंगे साइनसाइटिस के लक्षणों के बारे में ले कहीं मत चाहिएगा हम मिलेंगे आपसे इस ब्रेक के बाद